Let's get started यार। लास्ट लेक्चर में हमने ख़त्म कर लिया था सेकेंडरी मेथड के sources, right?
Yes, ma'am.
And हम पढ़ रहे थे कि यार हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है वाइल यूजिंग सेकेंडरी डेटा। तो पहले बताओ सेकेंडरी सोर्सेस के, सेकेंडरी डेटा कलेक्ट करने के पब्लिश सोर्सेस के नाम बताओ यार। बोलो।
Government publication, Government.
Government publications, semi government publications और
Publication of trade association, Public
publications of trade associations, research institutions की पब्लिकेशंस, रिसर्च स्कॉलर्स की पब्लिकेशंस और जर्नल्स एंड पेपर्स। ठीक है, ये सारे are the published sources of secondary data.
papers.
Unpublished sources generally government collect करती है डेटा और गवर्नमेंट खुद के पर्पस के लिए ही रख लेती है, वो कहीं पब्लिश नहीं किए जाते हैं, वो है unpublished sources of secondary data. Okay, coming on to next यार, precautions while using secondary data. अब यार सेकेंडरी डेटा के साथ प्रॉब्लम ये होता है कि ये डेटा हमने हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से, हमारी स्टडी के हिसाब से डायरेक्टली तो कलेक्ट किया नहीं है, बेसिकली किसी और ने डेटा कलेक्ट किया है जिसे हम यूज़ कर रहे हैं हमारी स्टडी के लिए। तो before we use this data हमें रिक्वायर्ड मॉडिफिकेशंस तो करने ही होंगे, या फिर अगर वो डेटा हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें कुछ तो ध्यान रखना पड़ेगा बिफोर यूजिंग दैट डेटा। तो इन लोगों ने क्लैरिफाई किया है कि यार सबसे पहले तो आपको चेक करना चाहिए, आ, किसी का माइक अनम्यूट हुआ है, प्लीज़ चेक यार।
मैम आपने अभी क्या करवा, एक्चुअली मैं भूल गया था, आज सुबह कोचिंग थी।
<laughs> आ, हमने अभी कुछ स्टार्ट नहीं किया है, सिर्फ रिवीजन किया।
Okay ma'am, okay.
Okay, देखो यार, सबसे पहले precautions while using secondary data में आपको चेक करना चाहिए ability of the collecting organisation. जो भी ऑर्गेनाइजेशन तुम्हारे बिहाफ पे डेटा कलेक्ट कर रही है, आ, मतलब जिसने भी डेटा कलेक्ट किया है, क्या वो ऑथेंटिक डेटा है, उसके लिए आपको ऑर्गेनाइजेशन की एबिलिटी, ऑथेंटिसिटी चेक करनी चाहिए। जैसे जब भी तुम अपने प्रोजेक्ट वर्क के लिए डेटा कलेक्ट करते हो तो तुम प्रेफर करते हो यार कि या तो तुम, अ, प्रॉपर न्यूज़पेपर से डेटा लो, the Hindu, the Eco Times, Times of India, या फिर, अ, नेट पे भी सोर्सेज अगर देखते हो तो encyclopedia, Wikipedia are reliable sources. You need to check the ability of collecting organisation. ठीक है, सेकेंड चीज जो तुम्हें ध्यान में रखनी चाहिए सेकेंडरी डेटा यूज करते वक्त, ऑब्जेक्टिव।
तुम किस ऑब्जेक्टिव से वो डेटा बना रहे हो, क्या तुम्हारा प्रोजेक्ट क्या है, और कौन से ऑब्जेक्टिव के साथ कोई भी कलेक्टिंग साइट ने, कलेक्टिंग you know source ने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है। न्यूज़पेपर वाले अगर कोई सर्वे कंडक्ट करवाते, कोई ऑर्गेनाइजेशन ने कोई सर्वे कंडक्ट करवाया था, उन्होंने क्या चीज़ें ध्यान में रख के, क्या ऑब्जेक्टिव ध्यान में रख के वो डेटा कलेक्ट करवाया था, और क्या तुम्हारा ऑब्जेक्टिव उससे थोड़ा भी मैच हो रहा है या नहीं, तुम्हारे और उनके ऑब्जेक्टिव्स अलग थे। Okay, before using the data please keep into consideration कि किस ऑब्जेक्टिव के साथ वो सेकेंडरी डेटा कलेक्ट हुआ था। उसके अलावा मैंने तुम्हें बोला था यूनिट्स का ध्यान रखना चाहिए यार, किस यूनिट में तुम अपना डेटा कलेक्ट कर रहे हो या प्रेजेंट करना चाहते हो, और किस यूनिट में उस ऑर्गेनाइजेशन ने अपना डेटा कलेक्ट किया है जिसे तुम यूज़ करना चाह रहे हो। ठीक है। फोर्थ, टाइम, कौन से टाइम का डेटा है। ठीक है, 2020 हमारे हिस्ट्री का एक एबनॉर्मल ईयर रहेगा हमेशा। अगर आप 2020 को एक स्टैंडर्ड सेट करके बाकी ईयर को मेजर करना चाहते हो तो बस यू आर रॉन्ग यार। 2020 में बहुत सारी एबनॉर्मल चीज़ें हुई हैं, राइट? आप उसको एक नॉर्मल ईयर ट्रीट नहीं कर सकते हो। प्लीज़ टेक इनटू कंसिडरेशन कि वो डेटा किस टाइम ड्यूरेशन, किस टाइम जोन में कलेक्ट किया गया है। अगर वो किसी एबनॉर्मल ईयर से रिलेट करता है तो प्लीज़ ऐसे डेटा को अवॉइड करो। ओके, अरे आ रहा है क्या समझ में?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Yes ma'am.
फिर fifth, method of collection of data. हमने बहुत सारे मेथड्स देखे यार, कुछ मेथड्स में ज़्यादा एक्यूरेसी रहती है, कुछ मेथड्स में कम एक्यूरेसी रहती है, कुछ मेथड्स में लोग रिस्पॉन्ड ही नहीं करते। जो भी मेथड में ज़्यादा एक्यूरेसी रहती है कंपैरेटिवली वो प्रेफर किया जाना चाहिए फॉर योर स्टडी। ठीक है, तो आप सेकेंडरी डेटा यूज़ करने से पहले चेक कर सकते हो कि कौन सा मेथड यूज़ करके सामने वाली ऑर्गेनाइजेशन ने डेटा कलेक्ट किया है। एंड फाइनली एक्यूरेसी। एक्यूरेसी मतलब इसका क्या मतलब होगा? जो डेटा है वो कितना एक्यूरेट है वो आप जज कर सकते हो with the method, with the ability of collecting organisation. तो भाई जो भी सोर्स आप चूज करो प्लीज़ मेक श्योर कि वो जो डेटा आप ले रहे हो अपनी स्टडी के लिए वो मोर और लेस रीजनेबली एक्यूरेट है। ठीक है, ये छह पॉइंट्स हैं जिन्हें ध्यान में रखते हुए आपको सेकेंडरी डेटा को यूज़ करना चाहिए। बात आई क्या समझ में?
Yes ma'am.
लिखो please.
Yes ma'am.
Precautions while using secondary data heading डाल ली थी कल?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Okay,
Ma'am बन
हाँ, पुट अप द हेडिंग जिन लोगों ने नहीं डाली है।
First, ability of the collecting organization. Ability of the collecting organization. लिखो इसमें, before using secondary data, before using secondary data, check the authenticity of the collecting organization. Before using secondary data, check the authenticity of the collecting organization. Second, objective. Check the objective. Check the objective with which the data was collected by the organization. Check the objective with which the data was collected by the organization before using it. Before using it. Third, units. There should be a clear definition of unit of measurement. There should be a clear definition of unit of measurement. There should be a clear definition of unit of measurement. Fourth, time. Check the time duration.
Check the time duration for which the data was collected, for which the data was collected by the collecting organization.
Ma'am
Check the time duration for which the data was collected by the organization. It should not be an abnormal period. It should not be an abnormal period. Fifth, method. Try to check for, try to check for the method of collecting data. Try to check for the method of collecting data by the organization. Last, sixth point, accuracy. Accuracy. देखो इसमें the data collected, the data collected and used as secondary data, the data collected and used as secondary data should be reasonably accurate, should be reasonably accurate.
मैम
हाँ जी।
मैम प्लीज क्या आप यूनिट्स वाला पॉइंट फिर से एक्सप्लेन कर सकते हो?
यूनिट ऑफ मेजरमेंट का मतलब होता है यार कि से फॉर एग्जांपल तुम तुम्हारी स्टडी रुपीज़ में ही कर रहे हो, rupee one lakh, rupee one lakh fifty thousand. कुछ डेटा जो तुमने सर्च किया for your project on different sites वो डॉलर्स में चल रहा है, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट ना कि तुम उसे रुपी में कन्वर्ट करो, right? The definition of Unit should be very clear, ठीक है?
Yes ma'am.
ऐसा नहीं कर सकते कि तुम तुम्हारे प्रोजेक्ट में आधा डेटा डॉलर्स में चला रहे हो, कुछ डेटा पाउंड्स में चला रहे हो, फिर कुछ तुम रुपी में ले आए ना। There should be clear definition of units, आप किस यूनिट में मेजर कर रहे हो डेटा को, ठीक है?
Yes ma'am, thank you.
Okay, और किसी को कोई कंफ्यूजन? छह पॉइंट्स रिपीट करो यार। पहला
Ability of collecting
ability,
Ability of the collecting organization.
organization.
Second
Objective,
Objective.
Objective.
Objective and scope, third
method
Unit.
Unit.
Units, method, fifth
and accuracy.
Time.
Time And accuracy.
Accuracy.
Very good यार, I have got all the points, very good. आखिरी topic of this chapter, census and NSSO. Census क्या होता है? मैं इतनी बार अभी बताई हूँ यार तुम्हें Census के बारे में तो।
Ma'am जो टेन इयर्स में कलेक्ट होता है।
करेक्ट, लार्ज स्केल पे कॉम्प्रिहेंसिव वे में हर एक पर्सन से डेटा कलेक्ट करने की जब कोशिश की जाती है हमारे कंट्री में, राइट, और ये हर दस साल में होता है, जिससे हम डेटा निकालते हैं रिगार्डिंग पॉपुलेशन कितनी है हमारे देश में, या फिर कितनी पॉपुलेशन एजुकेटेड है, कितनी नहीं है, what is what are their income levels, ये सारे डेटा जब निकलते हैं, what is the sex ratio, what is the literacy rate of the country, ये सारी चीज़ें इन डेप्थ जब स्टडी की जाती है कॉम्प्रहेंसिव वे में हर एक पर्सन से डेटा कलेक्ट करते हुए, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोला जाता है census. In every ten years when government tries to collect data, कौन पब्लिश करता है ये data? Registrar general and census commissioner, तो उसे बोला जाता है Census मेथड। और NSSO क्या होता है? National sample survey office.
NSSO, National Sample Survey Office, नाम से कुछ समझ आ रहा है। किस बेसिस पे डेटा कलेक्ट होता है? यहाँ हर एक पर्सन से पूछने की कोशिश की जाती है क्या?
No ma'am.
नहीं,
No ma'am.
No ma'am.
ये एक स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो सैंपल बेसिस पे डेटा कलेक्ट करती है और उसे टाइम टू टाइम पब्लिश करती है। डेटा कलेक्ट करती है एंड पब्लिश करती है regarding employment rate in the country, expenditure कितने हो रहे हैं कंट्री में, अनएम्प्लॉयमेंट कितना है कंट्री में, ये सारी चीज़ें टाइम टू टाइम रिलीज करती रहती है on the basis of sample. पूरी पॉपुलेशन में से थोड़ा सा सैंपल कलेक्ट किया जाता है, उसके बेसिस पे रिजल्ट्स पब्लिश किए जाते हैं। ये दो ऑर्गेनाइज मतलब ये दो तरह के अलग-अलग अप्रोचेज हैं। One is sampling, another one is comprehensive. Am I clear? लिखवा दूँ दोनों के बारे में?
Yes ma'am. Yes ma'am.
लिखो प्लीज, हेडिंग डाल लो, Census एंड NSSO। सबसे पहले अपन Census के बारे में लिखेंगे ब्रीफ में, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन, और फिर NSSO के बारे में लिखेंगे। Census refers to, census refers to comprehensive, census refers to comprehensive collection of data, comprehensive collection of data from each and every population of the universe, from each and every population of the universe. Universe का मतलब यहाँ पे, अ, पूरा ब्रह्मांड नहीं है, ठीक है। यूनिवर्स मतलब जनरली जितने भी आइटम्स हैं जिनके बारे में हमको स्टडी करना है वो यूनिवर्स कहलाते हैं, ठीक है। तो,
Ma'am will you please repeat that?
आ, क्या रिपीट करूं?
Ma'am वो Census वाला पॉइंट।
I will repeat. पहले मैं let me complete with what I am saying. Universe का मतलब यहाँ पर है कि जितनी भी पॉपुलेशन से आप डेटा लेना चाहते थे आपने सबसे पूछ के डेटा कलेक्ट किया है। Universe of that study is the population जिससे आप डेटा कलेक्ट करना चाहते थे। यूनिवर्स का मतलब यहाँ पे ब्रह्मांड नहीं है। हम ये शब्द अब चैप्टर 3 में और ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज़ करेंगे। यूनिवर्स मतलब जितना आप जितने लोगों के बारे में डेटा कलेक्ट करने चाहते थे, अगर आपने सबसे डेटा कलेक्ट किया है तो वो यूनिवर्स कहलाता है, यूनिवर्स, ठीक है। Um, it's a comprehensive method of collection of data from each and every population of the universe. From each and every population of the universe. The data is published by The data is published by Registrar General and Census Commissioner. The data is published by Registrar General and Census Commissioner. The data like population of a country, literacy rate, the data like population of a country, literacy rate, etc. are collected and determined. Are collected.
Ma'am, please repeat this line.
I'll repeat. The data like population of a country, comma, literacy rate, etc. are collected and determined. ठीक है,
Yes ma'am.
NSSO, अगला पैराग्राफ लिखो। NSSO का फुल फॉर्म है national sample survey office. National sample survey office. It collects data, it collects data on sample basis, on sample basis from the entire universe, from the entire universe, and, and it publishes results, and it publishes results related to employment and unemployment rate, related to employment and unemployment rate, comma, consumption expenditure of people, etc. in urban as well as rural areas, in urban as well as rural areas.
Ma'am,
हाँ जी,
ma'am, instead of universe we can write a country और a population.
Universe her bar change होगा ना सैंपल में, वो हो सकता है स्टेट हो, वो हो सकता है सिटी हो, वो हो सकता है कंट्री हो, राइट? तो इसलिए उसको यूनिवर्स नाम दे दिया जाता है। ओके,
Yes ma'am.
उस पर्टिकुलर स्टडी के लिए जो यूनिवर्स है, जो टोटल ग्रुप ऑफ पीपल हैं जिस पे हमको वो स्टडी करनी है, इसलिए। ठीक है, इसके साथ ये चैप्टर नंबर टू खत्म।
Yes ma'am.
A quick recap of the entire chapter, फटाफट से बोलो यार, हमने ये चैप्टर स्टार्ट करा था with two types of data. कौन से डेटा है वो?
Ma'am, so primary and secondary.
Primary data and secondary data. Good. Primary data क्या होता है? First hand,
Ma'am जिसमें first first hand
First hand data.
correct, first hand information.
information collect होती है।
What is secondary data?
उसमें मतलब अ, वो study some तो किसी Study के लिए यूज आता है वो।
Uh, data which is already collected.
Correct, collected by one organization and is used by us.
Which is already correct.
कौन सा ज्यादा ओरिजिनल है?
Primary.
Primary,
Primary,
किसमें ज्यादा एडजस्टमेंट्स की जरूरत है?
secondary,
secondary.
secondary,
किसमें ज्यादा Cost है?
Secondary.
कॉस्ट इन्वॉल्व है।
primary.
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 Very good यार, वेरी गुड। उसके बाद हमने स्टार्ट किए थे methods, right? The next topic was this only, है ना?
Yes ma'am. Yes ma'am.
Yes, ma'am.
methods of Collecting data में चार तरह के मेथड्स थे। पहला
Direct
Direct personal
Direct personal
personal
direct personal Investigation, किस टाइप के एरिया में सूटेबल है?
investigate.
Small.
small
By
small area,
small
small area.
जहाँ यहाँ पे Accuracy ज्यादा होगी कि कम होगी?
ज़्यादा.
ज्यादा।
ज़्यादा।
क्या यहाँ पे हमें ओरिजिनल इंफॉर्मेशन मिल पाएगी?
ज़्यादा.
Yes, ma'am.
Yes. तो the benefits of this method were कि यहाँ पे एक्यूरेट इंफॉर्मेशन
Yes ma'am.
Actual
होती है, यहाँ पे ओरिजिनल
And
originality.
Information होती है, और आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम ज्यादा कर सकते हो, राइट?
reliable. Yes, ma'am.
Ma'am.
और नुकसान क्या था ये मेथड के?
मैम वो लार्ज एरिया कवर नहीं कर सकते।
Personal bias.
वो लार्ज एरिया Cover नहीं कर पाएगा, पर्सनल बायस हो सकता है at the part of
Area.
And time consuming, time
investigator, and it's time
Time consuming and
consuming.
consuming method.
costly.
Absolutely correct, it's costly. फिर दूसरा मेथड था इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन। यहाँ पे क्या आप डेटा डायरेक्टली इंफॉर्मेंट से कलेक्ट कर रहे हो?
No ma'am.
किससे कलेक्ट करते थे?
No.
No, ma'am.
Ma'am witness
Witness.
Witness.
Witness से।
से।
वेरी गुड। हम किसी थर्ड पर्सन से डेटा कलेक्ट कर रहे हैं जिसके पास उस इंफॉर्मेंट की इंफॉर्मेशन होगी। ये सूटेबल कहाँ है, कैसे एरिया में?
Large.
Large area में।
लार्ज एरिया में, जहाँ पे आप इंफॉर्मेंट के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश नहीं कर पा रहे हो।
Area.
Example I told you of accident, right?
नहीं.
Yes
Yes ma'am.
और तीसरा,
ma'am.
Yes, ma'am.
जहाँ पे अगर आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश भी कर पा रहे हो पर informant is not that capable of answering you, right,
Yes ma'am.
Yes ma'am.
है ना?
Yes, ma'am.
तो फायदे क्या है Method use करने के?
Ma'am economical है, मतलब less
Wide coverage.
Wide coverage
costly है वो, less
Wide
Less time,
cost.
and less time consuming.
coverage, economical, Less time consuming, Very good यार।
less time consuming.
और नुकसान क्या?
वो एक्यूरेट नहीं है,
Personal bias,
Personal bias
मतलब लेस accurate है,
पर्सनल बायस हो सकता है at the part of witness,
and
less accurate हो।
wrong conclusion,
accuracy कम है, correct. और
wrong conclusion,
Wrong conclusions.
Conclusions गलत हो सकते हैं, वेरी गुड यार। तीसरा, इंफॉर्मेशन थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंट्स। यहाँ पे आप लोकल लोगों को अपॉइंट करो जहाँ पे आपको कंटिन्यूस इंफॉर्मेशन चाहिए, आप अलग-अलग स्टेट में अपॉइंट कर दो, अलग-अलग सिटीज में अपॉइंट करो और उनसे इंफॉर्मेशन लो।
Yes ma'am.
फायदे, सूटेबिलिटी पहले तो, where is this method suitable?
La
very wide area.
Large area,
very large area.
Very large area, continuous information चाहिए जहाँ आपको, जहाँ पे आपको जर्नल्स या मैगजीन्स या न्यूज़पेपर्स इन सब के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए,
Where continuous information is,
It is suitable where there is not not
where high accuracy is not needed,
correct, जहाँ पे Accuracy ज़्यादा नहीं चाहिए।
needed. Yes ma'am.
फायदे क्या है मेथड यूज करने के?
Wide coverage,
wide coverage,
Less economical, less expensive है वो,
इकोनॉमिकल है, लेस एक्सपेंसिव है और
और इसमें continuous
continuous information,
continuous information, very good.
information मिल जाती है।
और नुकसान क्या?
less accurate,
Lack of lack of originality,
it is less, हाँ, less accuracy, personal bias at the part of correspondents और lack of originality, first hand data तो नहीं मिल रहा है।
personal bias,
yes,
फिर क्वेश्चनियर, एक क्वेश्चनियर होता है set of questions, qualities of a good questionnaire कैसा होना चाहिए?
मतलब वो
Proper order.
Proper ऑर्डर में होना चाहिए,
proper order में होना चाहिए, Simple language में होना चाहिए,
precise.
precise, simple language,
और पायलट सर्वे होता है।
non-controversial,
non controversial questions cover होने चाहिए, पायलट सर्वे कंडक्ट होना चाहिए, Request होना चाहिए to return the
पायलट सर्वे उसमें ट्रायल रन करना पड़ता है। Yes ma'am.
Instructions.
Request to return.
questionnaire, instructions होना चाहिए।
हाँ।
वेरी गुड यार, वेरी गुड। I hope तुम लोग बिना देखे बोल रहे हो, right?
Yes ma'am.
Okay, इंफॉर्मेशन,
ma'am कुछ कुछ भूल भी गए।
<laughs> ओके, ठीक है, we we are just trying to revise it. Information through questionnaires में दो मेथड थे, या तो मेलिंग के थ्रू या एन्यूमरेटर के थ्रू। मेलिंग के थ्रू मतलब आप डायरेक्टली मेल्स भेज दो और सामने वाला इन्फॉर्मेंट आपको रिप्लाई करके रिटर्न कर देगा, ठीक है। इसका सूटेबिलिटी कहाँ, कैसे एरिया में सूटेबल है
wide area,
Wide area.
और किस टाइप के लोगों में चलेगा ये method?
People are educated.
Literate.
Educated people, very good, literates के बीच में। फायदे क्या है मेथड यूज करने के? वाइड एरिया,
wide coverage,
Wide
हाँ,
Economical.
Economical and
And
Originality.
originality, directly informant information दे रहा है, लेकिन नुकसान ज़्यादा है इस मेथड के।
originality yes.
क्या?
Lack of
Lack
lack of
interest.
of
Limited मतलब उसका लिमिटेड यूज है।
interest, लोग एट टाइम्स रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे, लिमिटेड यूज ही
Ma'am
lack of
है, सिर्फ लिटरेट्स के केस में ही आएगा।
limited use literates.
और lack of flexibility, number of questions कम ज़्यादा
Yes ma'am.
Lack of flexibility.
नहीं कर सकते हैं। वेरी गुड यार। फिर एन्यूमरेटर्स के थ्रू अगर करते हो, लोगों को अपॉइंट करते हो और वो लोग डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, और जिसमें वो डेटा कलेक्ट करते हैं जिस क्वेश्चनर में, उसको क्या बोलते हैं?
Schedules.
Schedules.
Very good, they are known as schedules.
schedule.
कहाँ सूटेबल है ये, कैसे एरिया में?
Wide coverage.
Wide area.
Wide area.
करेक्ट, जहाँ पे एन्यूमरेटर और इन्वेस्टिगेटर दोनों को आइडिया है about
Local language जैसे मतलब
local
Local language.
Language and
language, very good,
एक अपॉइंट कर देंगे।
culture.
culture, और जहाँ पे एन्यूमरेटर्स ऐसे आप ढूंढ पा रहे हो जो आपकी स्टडी कंडक्ट करवा सकते हैं। मेरिट्स क्या है ये मेथड के?
Wide coverage
Wide coverage, accuracy and
Accuracy.
और
completeness,
Completeness.
completeness.
complete data मिलेगा, करेक्ट। नुकसान क्या?
Costly.
It is very costly, नहीं इकोनॉमिकल नहीं,
Economical.
It's a time consuming.
non economical, Time consuming, हाँ,
Yes, ma'am. Non
Personal bias.
personal bias.
पर्सनल बायस हो सकता है at the part of enumerators. Very good यार। पायलट सर्वे क्या होता है?
Ma'am pilot survey
Pre test, it's a pre test of your questionnaire.
Pre-test of question.
क्या फायदा है पायलट सर्वे करने के?
sample. It assesses the enumerators.
It tells quality of questionnaire.
Very good. Assessing the questionnaire का quality, assessing enumerators, assessing the time and cost of study, right?
It preparing a set of uh,
और एन्यूमरेटर के लिए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस डिराइव करना।
instructions.
एरर्स क्या हो सकते हैं डेटा कलेक्शन के time?
Uh, no response,
No response.
No response, wrong response,
wrong, wrong survey, wrong survey,
Communication gap.
communication gap, very good,
Scale of measurement.
Scale of measurement.
scale of measurement का गड़बड़ और अर्थमेटिक एरर्स, गुड। कौन से चार टाइप के क्वेश्चंस होते हैं क्वेश्चनर में?
MCQs.
MCQs,
Specific answer.
specific answer questions, alternative
Alternative question.
open questions,
question, open question,
Open question.
open question.
superb. उसके बाद तो अभी अपन ने डिस्कस कर ही लिया सेकेंडरी डेटा के पब्लिश सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, तुमने मुझे बता दिए थे, और क्या प्रिकॉशंस लेने हैं आपको सेकेंडरी डेटा यूज करते वक्त। एंड फाइनली हमने सैंपल और NSSO एंड Census दोनों डिस्कस किए। इसके साथ ये चैप्टर खत्म हुए हैं, ठीक है। किसी को कोई कंफ्यूजन है इस चैप्टर में?
No, ma'am.
No, ma'am.
हेडिंग डाल लो यार,
Ma'am कौन सी chapter?
Chapter 3 ऑफ स्टैटिस्टिक्स।
Census and sample methods of collecting data. Census and sample methods of collecting data.
Ma'am कल कोचिंग का टाइम क्या है? क्या नहीं है कल कोचिंग?
कल है यार, Monday Tuesday Wednesday 4 to 5। अपना नॉर्मल स्टैटिस्टिक्स क्लास ही चलेगा।
ओके।
We'll go for a regular class, not for a recovery. Okay, okay.
Yes ma'am, No problem.
Ma'am.
हाँ जी,
मैम आप रिकवरी कब लोगे?
रिकवरी आई टोल्ड यू, अच्छा तुम बिगनिंग में नहीं होगे। I have told you I will start after twenty second, ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड अगस्त के बाद।
ओके।
अभी we'll just cope up with our statistics course. Okay,
Ma'am अभी हमारे स्कूल में बोला है कि ऐसे कोई कंपलसरी नहीं, मतलब कि एग्जाम होगी सही सितंबर में।
okay, in your school that is the scenario, लेकिन I don't know about other schools. तो अपना टारगेट तो यही रहेगा यार कि अपन एनी how cope up कर लें विद आवर कोर्स, ठीक है। अगस्त एंड तक भी आते आते अपना स्टैटिस्टिक्स खत्म हो जाता है तो अपन काफ़ी कंफर्टेबल पोजीशन में आ जाएँगे।
यस।
मतलब जितना सिलेबस तुम्हारा टर्म वन में कवर हो रहा है।
अपन थर्ड चैप्टर के बाद स्टैटिस्टिक्स करेंगे कि कौन- वो माइक्रो इकोनॉमिक्स करेंगे?
नहीं, will continue with statistics right now. अपने को सेंट्रल मेजर्स तक पहुँचना है अभी।
ओके।
Okay, Mean median mode, yes.
mean median mode. Yes ma'am.
Okay, तो आ, देखो हर एक स्कूल का अपना अप्रोच रहता है in class 11, so that's why it's important कि हम अपने साइड से कंप्लीट रहें। अब तुम्हारा एग्जाम फिर सितंबर में हो या अक्टूबर में हो, ठीक है, at least we'll be in a comfortable position अगर अपना कोर्स टाइमली ख़त्म होगा तो, ठीक है।
Yes ma'am.
Okay, coming back, census and sample methods of collecting data. यार अब आज मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं लिखवा रही हूँ, मैं सिर्फ तुम्हें समझा रही हूँ। देखो दो तरीके होते हैं डेटा कलेक्ट करने के जो मैंने अभी तुम्हें बताए। एक होता है कि जितनी भी पॉपुलेशन है हर एक से कॉम्प्रिहेंसिव डेटा कलेक्ट किया जाए, ओके, सबका डेटा इकट्ठा करके मुझे अगर लाख लोगों का डेटा चाहिए, मैंने सबसे उनका डेटा पूछा है, उनकी इनकम, उनका एज ग्रुप, उनका हाइट, उनका वेट, सब पूछा है मैंने, और फिर जाके मैंने कंक्लूजन निकाला है। तो वो कौन सा मेथड होगा? Census method.
Census.
Comprehensive का मतलब होता है डिटेल, हर चीज़ मैंने डिटेल में कलेक्ट करी है, हर एक पर्सन से कलेक्ट करी है, हर एक, अ, पॉपुलेशन ऑफ द यूनिवर्स को ध्यान में रखते हुए करी है। लेकिन अगर मुझे लाख लोगों का बारे में कंक्लूजन निकालना है और उसके लिए मैंने हज़ार लोगों का सैंपल बना लिया है और सिर्फ उन्हीं का डेटा कलेक्ट किया, पूरे यूनिवर्स में से थोड़े से सैंपल्स उठाए हैं, उनके बेसिस पे, उनकी स्टडी के बेसिस पे अगर मैं पूरे यूनिवर्स के बारे में कंक्लूड कर रही हूँ तो वो कहलाता है कौन सा मेथड?
Sample.
Sample method. बताओ कौन से मेथड में एक्यूरेसी ज़्यादा होगी?
Census.
Census
Census.
Census में, क्योंकि हंड्रेड परसेंट डेटा कलेक्ट हो रहा है, ठीक है। कौन से मेथड में डाइवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स अच्छे से पढ़ सकेंगे हम?
Sample method.
नहीं बच्चा, Census में ही अगेन, क्योंकि यार पूरा डिटेल में आया है ना यार, अलग अलग टाइप का पॉपुलेशन है, तो ऐसी सिचुएशन में आपने सब पॉपुलेशन को कलेक्ट किया है, हर टाइप का पॉपुलेशन पूरी तरह से लिया गया है, तो डेफिनेटली इसमें ज़्यादा अच्छे से सारी कैरेक्टरिस्टिक स्टडी हो पाएंगी।
Census.
लेकिन कौन सा मेथड सस्ता पड़ेगा?
Sample.
सैम्पल मेथड।
सैंपल वाला।
किसमें तुम्हें कम टाइम लगेगा? Again it is sample method, ठीक है। तो अब कल we are going to continue with census and sample methods. Sample methods के फिर बहुत सारे कैटेगरीज हैं और हर एक मेथड में सूटेबिलिटी है, मेरिट्स हैं, डीमेरिट्स हैं, ठीक है। We'll continue with that tomorrow. Good day everyone.